इस क्वेश्चन में हमको ये तीन चीज़ें गिवन है, जिन्हें हमें आपस में ऐड करना है। अब जब भी हमें ऐड करना होता है तो हम हमेशा लाइक टर्म को लाइक टर्म के साथ ही ऐड करते हैं। जैसे यहाँ पर ए बी लिखा हुआ है तो इसके साथ हम ए बी वाली टर्म को ही ऐड करेंगे। बी सी है तो इसके साथ हम बी सी वाली टर्म को ही ऐड करेंगे एंड सो ऑन। यहाँ पर हमारे पास फ़र्स्ट इक्वेशन है A B minus B C. Second वाली इक्वेशन में सबसे पहले हमारे पास बी सी है, जिसके लिए ये रही हमारी लाइक टर्म, तो इसके नीचे हम प्लस बी सी लिख देंगे। नेक्स्ट है हमारे पास माइनस सी ए। अब क्योंकि ऊपर वाली इक्वेशन में सी ए के लिए कोई लाइक टर्म नहीं है तो इसको हम यहाँ पर अलग से लिख देंगे। नेक्स्ट है हमारे पास सी ए, ये रही इसकी like term minus C A, तो इसके नीचे हम लिखेंगे सी ए को। नेक्स्ट है हमारे पास माइनस ए बी, जिसके लिए लाइक टर्म हमारी ये रही, तो इसी के नीचे हम लिखेंगे माइनस ए बी। अब हमको इसको ऐड करना है। यहाँ पर हमारे पास है प्लस ए बी और यहाँ पर है हमारे पास minus A B. A B minus A B हमारा ज़ीरो होता है। यहाँ पर हमारे पास माइनस बी सी है और नीचे है प्लस बी सी। अगेन एक माइनस में एक प्लस में, B C minus B C हमारा ज़ीरो ही हो जाएगा और minus C A plus C A भी हमारा हो जाएगा ज़ीरो, यानी कि इन तीनों को ही सॉल्व करके हमारा फाइनल आंसर आ जाएगा ज़ीरो के इक्वल।